Hi friends, welcome to my channel. आज हम साड़ी से Designer Anarkali Long Gown बनाएंगे। इसके पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पे साड़ी ली है और दो मीटर लाइनिंग फैब्रिक लिया है। ये साड़ी में हमें पंद्रह इंच का बॉर्डर दिया हुआ है, तो हम इसे सेपरेट कर लेंगे। सबसे पहले हम टॉप का पार्ट कट कर लेंगे। तो मैंने लाइनिंग को फोर फोल्ड किया है और ये जुड़ी हुई साइड है, तो जुड़ी हुई साइड से हमें शोल्डर का हाफ लेना है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ सिक्स इंच, आर्म होल भी मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। यहाँ पे हमें चेस्ट का fourth part plus two inch लेना है, तो मैं ले रही हूँ यहाँ पे इलेवन इंच। ऊपर से टॉप पार्ट की लेंथ मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच और यहाँ पे हमें कमर का fourth part plus two inch लेना है, तो मैं ले रही हूँ यहाँ पे नाइन इंच। इस तरह से अभी इन दोनों पॉइंट्स को हम जोड़ देंगे। यहाँ पे वन इंच ऊपर मार्क कर लेना है और राउंड शेप दे देना है इस तरह से। अभी हम आर्म होल ड्रॉ करेंगे तो इसका हाफ लेना है और इस पॉइंट से हम आर्म होल का शेप दे देंगे और हाफ इंच अंदर से एक और आर्म होल ड्रॉ करेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्म होल होगा। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ यहाँ पे थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ थ्री इंच। यहाँ पे भी थ्री इंच लेना है और एक बॉक्स बना लेना है और राउंड शेप दे देंगे फ्रंट के लिए और बैक के लिए भी राउंड शेप दे देंगे। अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो सबसे पहले हम बैक आर्म होल और बैक नेक की कटिंग करेंगे। देखिए, हमने बैक नेक और बैक आर्म होल की कटिंग कर ली है। अभी हम इसमें से बैक का पार्ट हटा देंगे और फ्रंट पार्ट को वापस टू फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग करेंगे। अभी हम मेन फैब्रिक कट करेंगे। तो साड़ी को हमने इस तरह से बिछा लिया है, इसके ऊपर हम टॉप का पार्ट रखेंगे। इसे यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। बैक पार्ट को भी यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे और इसे हम पिन से सिक्योर कर लेंगे जिससे कि ये हिले ना, इस तरह से। और अभी हम इसे इसी शेप में कट कर लेंगे दोनों पार्ट्स को। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है टॉप पार्ट की। अभी हम बॉटम लाइनिंग कट करेंगे। तो मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है और बॉटम लाइनिंग की लेंथ मैंने ली है यहाँ पे ट्वेंटी नाइन इंच। अभी जो हमने टॉप पार्ट कट किया है उसे यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे हम कमर का निशान लगा लेंगे और इस पॉइंट को नीचे क्रॉस में एक्सटेंड कर देंगे। यहाँ पे हल्का सा राउंड शेप देंगे और अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए, हमने यहाँ पे कटिंग कर ली है इस तरह से। ये हमारे पास फ्रंट और बैक के लिए दो पार्ट्स हैं। अभी हम स्लीव कट करेंगे। तो इसके लिए हम बॉर्डर को यूज़ करेंगे और इसकी ब्रॉडनेस मैंने लिया नाइन इंच। जितना आपका आर्म होल है उसमें दो से ढाई इंच ज़्यादा लेना है। यहाँ पे ओपन साइड से थ्री इंच पे मार्क करेंगे और स्लीव का शेप दे देंगे।
स्लीव की लेंथ मैं ले रही हूँ यहाँ पे फोर्टीन इंच और स्लीव बॉटम में ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अब इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमने स्लीव की कटिंग कर ली है। अभी हाफ़ इंच अंदर से मार्क करते, कर देना है और फ्रंट स्लीव कट कर लेना है। अभी हम कलियाँ कट करेंगे तो ये मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। इसे एक और फोल्ड करेंगे और एक और फोल्ड कर देंगे इसको, इसे तो ये हमारा सिक्सटीन फोल्ड हो गया है। तो अभी हम यहाँ पे मार्किंग करेंगे कलियों के लिए। देखिए इसकी लेंथ मैंने ली है यहाँ पे ट्वेंटी फाइव इंच, क्योंकि हम यहाँ पे पंद्रह इंच का बॉर्डर अटैच करेंगे। यहाँ पे एक कॉर्नर पे टू इंच पे मार्क करेंगे और दूसरे कॉर्नर पे भी टू इंच पे मार्क करेंगे और अभी इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। देखिए इस तरह से कलियाँ कट करने से घेरा बहुत ज़्यादा आता है। अभी इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए हमने कटिंग कर ली है तो हमारे पास इस तरह से कलियाँ आ जाएँगी। अभी हम कलियों को जोड़ेंगे। तो देखिए एक कली को इस तरह से रखना है और इसके ऊपर हमें दूसरी कली को रखना है और यहाँ पे सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेना है। इस तरह से हमें कलियाँ जोड़ लेनी है फ्रंट और बैक दोनों के लिए। देखिए हमने कलियाँ अटैच कर ली है यहाँ पे फ्रंट के लिए और बैक के लिए भी। अभी हम बॉटम लाइनिंग लेंगे और इसके ऊपर हम कलियों वाला पार्ट रखेंगे और यहाँ पे हम सिलाई लगा के दोनों पार्ट्स को अटैच कर लेंगे। इस तरह से हमें बैक का पार्ट भी अटैच कर लेना है। देखिए अभी ये हमारा फ्रंट का पार्ट है तो अभी हम इसके ऊपर लाइनिंग को उल्टा रख देंगे। अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पे सेंटर पे लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी देखिए हमें इस तरह से स्टिचिंग कर लेना है नेक के शेप में और यहाँ पे लाइन के साइड से सिलाई लगा देनी है। देखिए इस तरह से हमें सिलाई लगानी है। इसे पिन से सिक्योर कर लिया है हमने, जिससे कि ये हिले ना। देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अभी हम इसे सेंटर से कट कर लेंगे। ध्यान देना है कि हमारी सिलाई ना कटे। और यहाँ पे नेक में हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे और अभी, अब इसे हम सीधी साइड में टर्न कर लेंगे।
देखिए, उसी तरह से दूसरे पार्ट को भी सीधी साइड में टर्न कर लेंगे। देखिए, हमने सीधी साइड में टर्न कर लिया है। अभी एक पट्टी लेंगे, ये ढाई इंच चौड़ी है, इसे बीच में से फोल्ड कर देंगे और इसे हम ऊपर से फोल्ड करेंगे इस तरह से। और इसके ऊपर हम लेफ़्ट वाला पार्ट रखेंगे। पट्टी के ऊपर हमें लेफ़्ट वाला पार्ट रख लेना है, पिन से सिक्योर कर लेंगे। और अब यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए, हमने पट्टी को यहाँ पे अटैच कर लिया है और अभी हमारा राइट वाला पार्ट पट्टी के ऊपर रखेंगे। देखिए, हमने पोटली बटन्स बना लिए हैं, तो हम पोटली बटन्स को इसके अंदर रखेंगे इस तरह से। हाफ हाफ इंच की गैप से पोटली बटन्स रख देंगे। पोटली बटन्स को रखते हुए हमें यहाँ पे सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेना है इस तरह से। देखिए, हमने पोटली बटन्स लगा लिए हैं और अभी हम यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा के लाइनिंग को मेन फैब्रिक से अटैच कर लेंगे। देखिए, अभी बैक का पार्ट है तो बैक नेक के लिए हमने बैक लाइनिंग को इसके ऊपर उल्टा रख देना है और यहाँ पे हमें नेक के शेप में सिलाई लगा देनी है। तो देखिए, हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अभी हम यहाँ पे छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और इसे हम सीधी साइड में टर्न कर लेंगे। और सीधी साइड में टर्न करने के बाद हम यहाँ पे टॉप स्टिच लगाएंगे और साथ ही लाइनिंग को मेन फैब्रिक से अटैच कर लेंगे सिलाई लगा के। तो देखिए, ये हमारा फ्रंट का पार्ट है और अभी हम बैक, बैक का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रख देंगे और शोल्डर अटैच कर लेंगे। तो देखिए, हमने यहाँ पे शोल्डर अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव अटैच करेंगे। तो ये हमारा स्लीव है, तो स्लीव को हम शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और हम यहाँ पे सिलाई लगाते हुए स्लीव को अटैच कर देंगे। और इसी तरह से हमें दूसरा स्लीव भी अटैच कर लेना है। तो देखिए, हमने स्लीव अटैच कर लिया है। इस तरह से हमारा टॉप पार्ट रेडी है। अभी टॉप पार्ट को बॉटम पार्ट से अटैच करेंगे। तो हम टॉप पार्ट को बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रख देंगे और यहाँ पे हमें सिलाई लगा के दोनों पार्ट्स को ज्वाइन कर लेना है। इसी तरह से हम बैक का पार्ट भी अटैच कर लेंगे। देखिए, हमने टॉप और बॉटम को ज्वाइन कर लिया है। अभी हम मेन फैब्रिक में बॉर्डर लगाएंगे। तो हम बॉर्डर को इसके ऊपर उल्टा रख देंगे। देखिए, इसे उल्टा रख देना है हमें और सिलाई लगा के बॉर्डर को अटैच कर लेना है। और उसके बाद में हमें बॉर्डर को सीधी साइड में टर्न कर लेना है इस तरह से। देखिए, हमने बॉर्डर लगा लिया है फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स में इस तरह से। अभी हम फिटिंग करेंगे तो यहाँ पे स्लीव से लेके कमर तक हमें सिलाई लगा लेनी है और उसके बाद में हमें मेन फैब्रिक को अलग से स्टिच कर लेना है। देखिए, मेन फैब्रिक को स्टिच कर लेना है और उसके बाद में हमें लाइनिंग को अलग से स्टिच कर लेना है इस तरह से और बॉटम में डबल फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। Thank you for watching my video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.